हेलो नमस्ते, कैसे आप लोग? मेरा नाम है Saurabh Rai और आप देख रहे हैं मेरे व्लॉग्स। आज की तारीख है 22 जुलाई 2023 और ये जो वीडियो बनाने वाला हूँ वो बनाने वाला हूँ biotechnology scope in Australia. तो थोड़ी बहुत इस टॉपिक पे बात किया जाएगा। तो ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो है जिसमें मैं बहुत ज़्यादा बकवास नहीं करता हूँ। तो चलिए आज की वीडियो चालू करते हैं विदाउट एनी फर्दर अडू। और तो जो सबसे पहला पॉइंट हम लोग डिस्कस करेंगे वो ये है कि जो biotechnology है वो बेसिक है क्या चीज़। तो जो सेलुलर बायोलॉजी और ह्यूमन बायोलॉजी के जो इश्यूज़ हैं, जो प्रॉब्लम्स होती हैं, उसको सॉल्व किया जाता है यूजिंग टेक्नोलॉजी। तो बेसिक फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, जो इंजीनियरिंग की जो स्टडीज़ होती हैं वो अप्लाई करके बायोलॉजी की कैसे इश्यूज सॉल्व किया जाए। तो ये है biotechnology और काफ़ी वास्ट फील्ड है ये। तो इसके जो लोग होते हैं, ये जो ग्रेजुएट होते हैं या पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, वो फ्रॉम एग्रीकल्चर इंडस्ट्री से फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से पैथोलॉजी और इवन मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में ये जो प्रोफेशनल्स हैं वो काम करते हैं। और यही ज़रूरी नहीं है कि जो लैब में लोग देखते हैं कि कैंसर रिसर्च पे साइंटिस्ट लोग काम कर रहे हैं, वो लोग भी माइक्रोबायोलॉजी का उन लोग का बैकग्राउंड होता है। तो वहाँ से लेके कमर्शियल बैकग्राउंड तक सारे बहुत ही ज़्यादा वास्ट रिक्वायरमेंट है इस इंडस्ट्री की। तो सब जगह यूज होता है। और एक पॉइंट जो मैंने अपने रिसर्च में फाइंड किया कि जो ये स्टडीज़ करते हैं उनको एक इंटर्नशिप करनी पड़ती है। तो मोस्टली जो इंडस्ट्री स्पॉन्सर्ड रिसर्च होता है उसमें काम करना पड़ता है। और वो इंटर्नशिप में अगर अच्छे से परफॉर्म करो, अगर जिस इंडस्ट्री में या जिस कंपनी में काम कर रहे हो अगर वो लोग पसंद करेंगे तो मोस्टली वहाँ पे भी जॉब लग जाती है। और तो अब थोड़ी बहुत हम लोग नंबर की बात करते हैं कि ये जो कोर्स है ये करने के बाद लोगों की salary कितनी होती है। तो जो मोटा मोटी मुझे पता चला है वो स्टार्टिंग में $50,000 पर एनम से लेके अराउंड 110-120 के आसपास पर एनम होता है। ये बेस salary है, इसमें कोई बोनस या कोई एंटाइटलमेंट इंक्लूडेड नहीं है। अगर आप कमर्शियल फील्ड में काम कर रहे हैं तो ऑब्वियसली एक सेल्स इंसेंटिव भी आपको मिलता है। तो एक बेस salary होती है, उसके बाद थोड़े बहुत सेल्स की जो भी आपका सेल्स होगा उसके ऊपर का इंसेंटिव मिलेगा। तो मोटा मोटी अगर ऐसा एवरेज पे बात किया जाए तो कोई बहुत अपना बहुत बड़ा महल नहीं बना सकता है अनलेस आप अपना खुद का एक बिजनेस रन कर रहे हैं, बट डिसेंट salary आ जाती है। और ये जो इंडस्ट्री है इसमें जो लोग काम करते हैं उसमें 66%, सो जो मेजॉरिटी लोग जो काम कर रहे हैं वो पोस्ट ग्रेजुएट होते हैं, जो मास्टर्स डिग्री किए हुए हैं। अराउंड 30% के जो लोग हैं वो बैचलर्स डिग्री किए हुए हैं और बाकी के जो रिमेनिंग लोग हैं वो अपना एडवांस डिप्लोमा या कोई सर्टिफिकेट कोर्स करके घुमे हुए हैं। तो मेजॉरिटी काफ़ी हाईली एजुकेटेड जनता है इसमें। अगेन अगर इस फील्ड में आना है तो इम्पॉर्टेंट है कि बैचलर्स करने के बाद मास्टर्स भी कर लो, अदरवाइज बहुत सारे कॉम्पिटिटर्स होंगे, बहुत पीयर्स होंगे जो मास्टर्स किए हुए होंगे। और जो हम लोग अभी स्टैट्स की बात करें तो इसी को कंटिन्यू करते हैं। तो जो मेनली जो इस प्रोफेशन से एसोसिएटेड लोग हैं वो एजुकेशन एंड ट्रेनिंग सेक्टर में काम करते हैं। तो ये फिर तो सर्ट 4 ट्रेनिंग हो गई या फिर यूनिवर्सिटी में एज ए लेक्चरर काम करते हैं। तो 36% मेजोरिटी उसमें ही है। बाकी सिमिलर नंबर जो है वो 35% वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट फील्ड में काम करते हैं, जो एज ए साइंटिस्ट काम करेंगे या फिर कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी की जो R&D field होगी, R&D division होगा, उसमें काम कर रहे हैं। बाकी के जो 13% है वो health care and social assistance field में काम करते हैं और जो 5% है वो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में काम करते हैं, जो मेनली थोड़ा कमर्शियल फील्ड ज़्यादा हो गई रादर देन लैब बेस्ड या रिसर्च बेस्ड फील्ड। तो काफ़ी वास्ट क्या बोलते हैं डाइवर्सिफिकेशन है किस सेक्टर में काम करने का। तो like I said mainly education and research and development, but बाकी मैन्युफैक्चरिंग और हेल्थ केयर भी है। और एक और इंटरेस्टिंग जो नंबर है वो ये है कि हम लोग इंक्लूसिविटी और जेंडर इक्वालिटी की बात करते हैं, तो ये एक ऐसी फील्ड है जहाँ पे फीमेल्स ज़्यादा है कंपेयर टू मेल्स। तो 52% फीमेल एम्प्लॉयज़ है और बाकी की जो रिमेनिंग 48% है वो मेल एम्प्लॉयज़ है। तो इंटरेस्टिंग फैक्ट। और अगर australia स्पेसिफिक बात की जाए तो विक्टोरिया में मोस्टली इस biotechnology के लोग काम करते हैं। तो 33% जो पॉपुलेशन है इस फील्ड की वो वहीं पे है। तो मेलबर्न हो गई मेन सिटी, उसके बाद आता है न्यू साउथ वेल्स जहाँ पे अराउंड 20% लोग काम करते हैं। तो Sydney based followed by Queensland जो अराउंड 25% है, और वेस्टर्न australia जहाँ पे मैं रहता हूँ पर्थ, और साउथ australia जहाँ पे एडिलेड है जिसका कैपिटल सिटी, वहाँ पे अराउंड 7-8% टोटल बायोटेक्नोलॉजिस्ट काम करते हैं। तो अगर आप यहाँ पे हिंदुस्तान से या फिर किसी देसी कंट्री से आ रहे हैं तो प्रिफर्ड ऑप्शन विक्टोरिया, नहीं तो क्वींसलैंड होगा, नहीं तो न्यू साउथ वेल्स भी not too bad, but stay away from Western Australia और साउथ australia क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा स्कोप नहीं है।
और जो आखिरी पॉइंट डिस्कस करता है वो ये करते हैं कि कौन कौन सी फेमस universities हैं australia में। तो जो सबसे पहली लिस्ट में आई थी वो है ग्रिफिथ यूनिवर्सिटी, उसके बाद क्वींसलैंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी और उसके बाद ही RMIT, जो ऑलरेडी ये जो तीनों मैंने ऑप्शंस दिया है सारी ईस्टर्न बेस्ड यूनिवर्सिटी है। और वेस्टर्न australia में भी एक यूनिवर्सिटी है, यूनिवर्सिटी ऑफ वेस्टर्न australia, जिसका जो डिग्री है biotechnology में वो काफ़ी फेमस है। बट लाइक I said, यहाँ पे ओवरऑल स्कोप इतना नहीं है compare to eastern states. So मेरा तो प्रेफरेंस ये होगा कि जहाँ पे स्कोप है वहाँ पे जाओ, बाकी आपकी मर्जी। और तो लाइक I said, ये एजुकेशन वीडियो है, इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, तो इसमें मैं ज़्यादा ज्ञान नहीं पेलता हूँ। तो वीडियो पसंद आए तो कर दीजिए लाइक, अगर कोई और टॉपिक है तो उस पर भी कमेंट डाउन बिलो, तो उसमें भी मैं ट्राई करूँगा कि थोड़ा बहुत रिसर्च करके ज्ञान दे दूँ। अदरवाइज मुलाकात होती है अगले वीडियो में। बाय।